हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हंगेरी में अप्रैल 2024 इनटेक की। जी हाँ, आम तौर पे जो इनटेक होता है हंगेरी में वो सितंबर में होता है या कुछ यूनिवर्सिटीज़ में फरवरी में होता है, लेकिन अभी हुआ क्या है कि जो फरवरी का इनटेक था वो डेफर हो गया है अप्रैल के लिए। तो अगर आप सिर्फ दो महीने में अपनी पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं यूरोप के खूबसूरत देश में जो शेंगन जोन में भी आता है, तो ये एक बहुत अच्छा मौका है आपके लिए, क्योंकि बुडापेस्ट जो हंगेरी की राजधानी है वहाँ पे यूनिवर्सिटी है आईबीएस और जो बहुत अच्छा बिजनेस स्कूल माना जाता है, वहाँ पे एडमिशन्स चल रहे हैं। लास्ट डेट है ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी। पे बता देना चाहता हूँ कि मैं इस यूनिवर्सिटी के लिए रिप्रेजेंटेटिव हूँ, मैं खुद हंगेरी में पढ़ चुका हूँ, तो हम आपको अच्छे से असिस्ट कर, असिस्ट कर सकते हैं पूरे प्रोसेस में, एडमिशन से लेके आप जब तक हंगेरी पहुँचते हैं तब तक। अब इस यूनिवर्सिटी की खासियत ये है कि यहाँ पे आप बहुत तरीक़ों के बिज़नेस मैनेजमेंट कोर्सेज़ कर सकते हैं, साइकोलॉजी में कोर्स कर सकते हैं, डिप्लोमेसी में कोर्स कर सकते हैं, डेटा साइंस में कोर्स कर सकते हैं, एमबीए कर सकते हैं। और इस यूनिवर्सिटी के टाई अप्स हैं बहुत सारे। इनफैक्ट UK में टाई अप है यूनिवर्सिटी ऑफ बकिंघम के साथ, ऐसे ही आयरलैंड में डबलिन बिजनेस स्कूल के साथ टाई अप है। एक और फ़ायदा है हंगेरी में पढ़ने का कि आप हंगेरी में पढ़ते हुए इरास्मस एक्सचेंज का फ़ायदा उठा सकते हैं। अब इस एक्सचेंज में क्या होता है, आपको ऑप्शन मिलेगा, सपोज़ करिए आप दो साल की Master's degree कर रहे हैं या तीन साल की Bachelor degree कर रहे हैं, तो आप एक सेमेस्टर या दो सेमेस्टर जर्मनी में, फ्रांस में, स्विट्ज़रलैंड में, डेनमार्क में बिता सकते हैं बिना एडिशनल ट्यूशन फ़ीस के। और कुछ केसेस में आपको इस इरास्मस एक्सचेंज के लिए स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। अब हंगेरी का फ़ायदा ये है कि आप as a student thirty hours per week काम कर सकते हैं और इनफैक्ट जब सेमेस्टर ब्रेक होता है तो आप फुल टाइम भी काम कर सकते हैं। अब इस यूनिवर्सिटी की खासियत ये है कि यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज पोस्ट आफ्टरनून है, तो इस वजह से आपको टाइम मिल जाता है काम करने के लिए। और बुडापेस्ट में part time job opportunities available हैं। मैं कहूँगा कि आप टूरिज़्म इंडस्ट्री में काम कर सकते हैं, कॉल सेंटर्स में काम कर सकते हैं, देन आप हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में काम कर सकते हैं, फूड डिलीवरी में काम कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं जहाँ तक पार्ट टाइम जॉब्स की बात है। उसके साथ ही ये जो यूनिवर्सिटी है इसका प्लेसमेंट रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है और यहाँ के स्टूडेंट्स बहुत सारी इंटरनेशनल कंपनीज़ में काम करते हैं। अब जो लास्ट डेट है मैं बता चुका हूँ ट्वेंटी नाइन फरवरी है। IELTS मैंडेटरी नहीं है, गैप भी एक्सेप्टेड है अगर वो जस्टिफाइड हो, मतलब आप बता सकें कि आप क्या कर रहे थे उस गैप के दौरान। हमने ऐसे स्टूडेंट्स के साथ काम किया है जिनका 18 इयर्स का गैप था, उनको फिर भी हंगेरी में स्टूडेंट वीज़ा मिल गया और वो आईबीएस में पढ़ रहे हैं। इनफैक्ट एक जो स्टूडेंट है उसका इंटरव्यू भी है हमारे यूट्यूब चैनल पे, मैं वो शेयर भी कर रहा हूँ। तो डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, अगर आप Bachelor's degree के लिए आना चाहते हैं तो आपके टेंथ की Marksheet चाहिए और ट्वेल्थ की Marksheet चाहिए, साथ में Passport की copy चाहिए, और अगर आपके पास IELTS या पीटीई है तो उसका स्कोर कार्ड चाहिए। अगर नहीं है तो आप अपने स्कूल से एक लेटर ले सकते हैं कि आपकी पढ़ाई इंग्लिश मीडियम से हुई है, तो उतना काफ़ी है। ऐसी ही अगर आप Master's degree के लिए आना चाहते हैं तो आपके Bachelor's degree की copy चाहिए और इसके साथ ही Marksheet चाहिए Bachelor's degree की, और Passport की copy चाहिए। अगर IELTS और पीटीई का स्कोर है तो अच्छा है, नहीं है तो आप एक यूनिवर्सिटी से लेटर ले सकते हैं कि आपकी पढ़ाई इंग्लिश मीडियम में हुई है। और जो Master's के स्टूडेंट हैं खासकर उनके लिए CV होना भी ज़रूरी है और Letter of motivation भी ज़रूरी है, उसमें हम आपको असिस्ट करेंगे। प्रोसेस बहुत सिंपल है। आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स हमें भेजने हैं। आप स्क्रीन पे हमारा WhatsApp नंबर देख रहे हैं और ईमेल आईडी देख रहे हैं। उसके बाद हम यूनिवर्सिटी का जो पोर्टल है उसमें आपके डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देंगे। मैं तो मैं कहूँगा कि ये बहुत अच्छा मौका है, आपको अप्लाई करना चाहिए। आपके कोई सवाल हैं तो आप WhatsApp पे हमसे कांटेक्ट करिए, आप कमेंट भी कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.